लोहे के 30 पाइप चुराने के मामले में खापरखेड़ा पुलिस ने दो युवकों को गिरफ्तार किया है। यह कार्रवाई मंगलवार 31 मई को की गई। आरोपियों में ईश्वर उर्फ ईशु सुधाकर ढोले और बादल शेख चंद वाघधरे शामिल है। दोनों समीपस्थ सिल्लेवाड़ा बस्ती के रहने वाले, उनके पास से आठ हजार आठ सौ रुपए मूल्य के लोहे के पाइप बरामद किए गए हैं। दूसरी कार्रवाई में ऑयल चोरी के आरोप में तीन युवकों को गिरफ्तार किया गया। ऑयल चुराने वाले तीन युवकों को खापरखेड़ा पुलिस के डीबी स्क्वाड ने धर दबोचा। आरोपियों में रजत उर्फ विक्की दिलीप वाड़ीवा, पुनीत राजू भगत और अमित सुधाकर शबनकर है। तीनों जय भोले नगर चनकापुर के रहने वाले हैं। खापरखेड़ा के विजय लक्ष्मण राव महाजन का चनकापुर में गोदाम है। आरोपियों ने गोदाम से पाँच लीटर ऑयल की चार केन, एक लीटर के बीस डिब्बे और इलेक्ट्रिक केबल चालीस सहित तैंतीस हजार दो सौ रुपए का माल चुरा लिया था। उनके पास से वारदात में इस्तेमाल की गई चालीस हजार रुपए मूल्य की बाइक क्रमांक M H forty C G five eight nine five भी जब्त की गई है। यह दोनों कार्रवाई थानेदार हृदय नारायण यादव इनके मार्गदर्शन में डीबी स्क्वाड के एपीआई दीपक कांकरेडवार, हवलदार उमेश ठाकरे, आशीष पूरे, नावेद खान, नायक सिपाही प्रमोद भोयर, राजू भोयर, मुकेश वाघाड़े, कांस्टेबल नुमान शेख, शेखर वानखेड़े ने इस कार्रवाई में भाग लिया। खापरखेड़ा से INBCN news के लिए कैमरामैन आशीष राउत के साथ अरुण महाजन की रिपोर्ट।